Bollywood और पॉलिटिक्स का बहुत पुराना रिश्ता है। लगभग हर दिन पॉलिटिक्स या बॉलीवुड इंडस्ट्री के बीच कोई ना कोई लिंक आखिर जुड़ ही जाता है। तो खबर ये है कि अब एक्टर naseeruddin shah ने एक बड़ा बयान दिया है, जिस वजह से वो खबरों में आ गए हैं। naseeruddin shah का नाम बॉलीवुड के उन एक्टर्स में शामिल है जिनकी एक्टिंग का पूरा देश दीवाना है। कुछ वक्त पहले naseeruddin shah की वेब सीरीज ताज का सीजन टू भी रिलीज हुआ है, जिसके लिए भी उन्हें काफी तारीफें मिली थी। वहीं अब हर मुद्दे पर बेबाकी से जवाब देने वाले naseeruddin shah ने हाल ही में सरकार पर तंज कसते हुए कहा है कि मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाना फैशन हो गया है, जिसे सिनेमा के जरिए सरकार बहुत चतुराई से फैला रही है। हाल ही में एक इंटरव्यू में naseeruddin shah ने कहा है कि कुछ फिल्मों और शो का प्रोपेगेंडा के रूप में यूज किया जा रहा है, साथ ही इनका इस्तेमाल इलेक्शंस में वोट पाने के लिए भी हो रहा है। यही वजह है कि आजकल पढ़े लिखे लोगों का भी मुसलमानों से नफरत करना फैशन बन गया है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि naseeruddin shah ने चुनाव आयोग पर भी निशाना साधते हुए कहा है कि चुनाव आयोग भी ऐसी चीजों पर शांत रहता है। जब पॉलिटिकल पार्टियां धर्म का यूज इलेक्शंस के लिए करती है, तब चुनाव आयोग भी चुप्पी साध लेता है। इस बार तो naseeruddin shah ने PM Modi पर भी निशाना साधा और कह दिया, हमारे प्रधानमंत्री भी आजकल इन सब चीजों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर भी हार जाते हैं, इसलिए मुझे ये उम्मीद है कि ये जल्द ही खत्म हो जाएगा। अब कहीं ना कहीं naseeruddin shah की इस Statement को सब the kerala story से जोड़ रहे हैं। वैसे फिल्म को अभी तक कई बड़े लोगों ने भी प्रोपेगेंडा ही बताया है, क्योंकि फिल्म मुस्लिम कन्वर्जन के खिलाफ जो बात करती है। बाकी naseeruddin shah ने डायरेक्टली तो फिल्म का नाम कहीं पर नहीं लिया, लेकिन लगा तो कुछ ऐसा ही कि इशारा उसी तरफ था। बाकी इसी के साथ अभी के लिए इतना ही। ऐसे ही और Entertainment अपडेट्स के लिए आप यूं ही देखते रहिए ENT Live.